Till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is a.
Next topic is SQL and or and not. तो आइए देखते हैं SQL का एंड और एंड नॉट है क्या। तो एक्चुअली ये एंड और एंड नॉट जो है वेयर क्लॉज के साथ ही बेसिकली यूज़ किया जाता है। ये तीनों के अलग-अलग कंडीशन से, लाइक अगर फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, एंड कंडीशन वहाँ यूज़ किया जाता है जहाँ हमें चेक करना हो कि दोनों कंडीशन ट्रू है। तो ऐसे आपको समझ नहीं आएगा, मैं एक लाइव एग्जांपल आपको एक इन्हीं की एक क्वेरी आपको मैं शो करता हूँ। फॉर एन एग्जांपल हम यहाँ पे देख सकते हैं, select asterisk from customer where country is equals to Germany and the city is equals to Berlin. तो हम यहाँ क्लियरली देख सकते हैं कि एंड यहाँ यूज़ हो रहा है वेयर क्लॉज के साथ, जहाँ पे इस क्वेरी का जो मतलब है वो ये है कि मुझे, मुझे टेबल से पूरा डेटा सेलेक्ट करके लाना है जहाँ पे कंट्री जर्मनी हो एंड सिटी बर्लिन हो। तो बर्लिन सिटी एंड जर्मनी यहाँ दोनों ट्रू होना चाहिए। सो इफ टेबल में, कंट्री में जर्मनी है और सिटी में कुछ और है, एक्स वाई जी है, तो वो डेटा नहीं आएगा। सो AND operation जो है, एंड ऑपरेटर जो है, एंड ऑपरेटर क्या करेगा, जब दोनों कंडीशन ट्रू होगा तब जाके वो डेटा रिटर्न करेगा, एल्स वो रिटर्न नहीं करेगा। एक बार हम इसको रन करके भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा ऑलरेडी, अ, लिखा हुआ आ गया है। अब एक बार हम इसको रन कर लेते हैं। तो एज वी कैन सी यहाँ पे सिटी बर्लिन ही है और कंट्री जो है हमारा जर्मनी है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे सिटी को कर देता हूँ कुछ भी X Y G and again I am running it, so it will return no data. आप देख सकते हो नो रिजल्ट फाउंड आ गया, जस्ट बिकॉज ये दोनों कंडीशन ट्रू नहीं हुआ। तो एंड वहीं पे डेटा रिटर्न करेगा जहाँ पे दोनों कंडीशन ट्रू हो, या एंड के पहले वाला और एंड के बाद वाला। सिमिलरली अब हम और कंडीशन को भी चेक कर लेते हैं। और कंडीशन क्या होता है, और कंडीशन जैसे एंड है दोनों कंडीशन ट्रू होने पे डेटा रिटर्न करेगा, वैसे और है वो और कंडीशन ये करता है कि जब दो, दोनों में से कोई भी एक कंडीशन ट्रू होगा ना तो वो डेटा रिटर्न कर देगा। अब मैं यहाँ पे ना और लगा देता हूँ और इसको ना मैं एक्स वाई जी करता हूँ। लास्ट टाइम एंड में इसने कोई डेटा रिटर्न नहीं किया था क्योंकि इन दोनों में से एंड अगर बीच में यहाँ होता है तो दोनों में से एक कंडीशन फॉल्स था, बट यहाँ पे क्या है कि दोनों में से कोई एक ट्रू होना चाहिए। तो if country is equals to Germany then it will return data, और या सिटी में एक्स वाई जी होगा तो वो डेटा रिटर्न कर देगा। तो मैं इस बार इसको रन करता हूँ, आप यहाँ देख सकते हैं कंट्री सारे जर्मनी वाले, क्योंकि जितने जर्मनी वाले ट्रू थे वो सारा डेटा रिटर्न कर दिया, राइट। अब यहाँ पे ये क्या है कि, अ, सिटी में जो है, सिटी में एक्स वाई जी मैंने डाला था तो एक्स वाई जी कहीं पे है ही नहीं, तो उसका डेटा इसने रिटर्न नहीं किया। अब मैं एक आप एक छोटा सा इस पे एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ। अ, मैं ना इसको फ़िलहाल के लिए हटा रहा हूँ, मैं एक और सिटी यहाँ से उठाऊँगा।
तो अपार्ट फ्रॉम लाइक लंदन, हमारे पास लंदन एक सिटी आ गया। तो लेट्स ट्राई दिस अगेन. तो हमने अभी क्या किया, जर्मनी। अब इस वाले को अगर मैंने लास्ट टाइम भी दिखाया था, आप देख लो यहाँ पे अच्छे से गिन लो, ये जो रिकॉर्ड्स हैं ना इसमें टोटल कंट्रीज जो है वो सिर्फ जर्मनी के आए हैं। क्यों? क्योंकि जर्मनी पे ट्रू हुआ और सिटी एक्स वाई जी है ही नहीं, तो ये ट्रू नहीं हुआ। अब मैं एक बार सिटी में ना लंदन डाल देता हूँ। After that let's run this query and now you can see Germany के साथ साथ यूके भी आया। तो जहाँ जहाँ जर्मनी ट्रू था उसका डेटा उसने पिक किया, और भी है, और अब, अब जहाँ जर्मनी फॉल्स है, फॉर एग्जांपल जहाँ कंट्री यूके था वहाँ जर्मनी फॉल्स था तो ये फॉल्स निकल गया, तो और कंडीशन क्या करेगा, अगला वाले को चेक करेगा। तो अगले वाले को उसने चेक किया, ये सिटी में देखा, सिटी में लंदन, ओके, सो अब ये सिटी वाइज पिक करना स्टार्ट कर दिया। तो आप क्लियरली देख सकते हो एंड और में बस यही डिफरेंस है कि एंड में दोनों कंडीशन ट्रू होने चाहिए और में कोई भी एक कंडीशन ट्रू होगा वो काम करेगा, राइट। अब हम आते हैं अपने नॉट के बारे में। तो यहाँ पे भी वही किया हुआ है, एंड और का यहाँ पे आपको दिखाया हुआ है, और यहाँ पे अब हमें दिखाया है नॉट के बारे में। नॉट क्या करता है वो ये है कि लाइक ये जो क्वेरी है आपको जो दिख रही है, इसमें वो सेलेक्ट करेगा सारे डेटा, इस रिटर्न करेगा टोटल डेटा जहाँ पे जर्मनी ना हो। नॉट का मतलब ये हुआ कि not country is equals to Germany, जहाँ पे कंट्री का नाम जर्मनी नहीं होना चाहिए। सो, अगर हम इसको रन करेंगे ना तो ये पूरा का पूरा डेटा रिटर्न करेगा जितने टेबल में है, सिर्फ जर्मनी वाले को छोड़ के। तो आप देख सकते हो Mexico, Mexico, UK, Sweden, France, Spain, France, Canada सब आया है, बट जर्मनी आपको यहाँ कहीं भी नहीं दिखेगा। फॉर एग्जांपल अगर आपको यहाँ से अभी कनाडा को बाईपास करना है तो अब आप देखोगे तो यहाँ पे जर्मनी आ जाएगा, बट यहाँ से कनाडा चला गया। तो नॉट क्या करता है, ये मेक श्योर करता है कि जो भी हम डेटा रिटर्न कर रहे हैं उस डेटा में कंट्री में हमने जो भी डाला है, लाइक कंट्री में यहाँ पे हमने कनाडा डाल दिया, यहाँ पे जर्म-, जर्मनी डाल दिया, तो वो डेटा यहाँ पे नहीं जाना। तो आप क्लियरली देख सकते हैं नॉट सिर्फ वही डेटा रिटर्न करता है जो डेटा सेट जो, अ, जिसमें कंट्री कनाडा ना हो, इसने वो सारे डेटा सेट रिटर्न किए। तो एंड और एंड नॉट का बस यही तीन काम है। ये वेयर क्लॉज के साथ यूज़ होता है और इनका काम है जब डेटा हम फेच कर रहे हैं तो उसमें हम कंडीशंस लगा सके मल्टीपल। ये सारे जो एंड और एंड नॉट है ये आपस में इंटरट्वाइंड हो सकते हैं, लाइक आपस में आप इनको कंबाइन करके यूज़ कर सकते हो, जैसा आपको यहाँ दिखाया गया है where country is equals to Germany and city Berlin हो या फिर ये जो भी है, I don't know, like तो यहाँ पे आ, ये दोनों एंड एंड और दोनों को कंबाइन करके यूज़ किया गया है। और सिमिलरली आप नीचे देख सकते हो country where not country Germany नहीं होना चाहिए, country and not country USA. तो यहाँ पे ये दोनों कंडीशन को साथ में यूज़ किया है कि कंट्री जो है जर्मनी भी नहीं होनी चाहिए और कंट्री जो है यूएसए भी नहीं होना चाहिए। सिमिलरली आपको कोई तीसरा यूज़ करना है तो वहाँ पे एक और एंड लगा के आप यूज़ कर सकते हो। तो इसमें एंड चेक कर लेगा कि like Germany, USA and Canada, for example आप एक और आगे लगा लो एंड कनाडा भी नहीं होना चाहिए, तो कनाडा का भी चेक कर लेगा। अगर आपको और लगाना है दोनों के बीच में कि या तो जर्मनी है या तो ये है कनाडा है या तो फिर यूएसए है, तो आप ऐसे आपके नीड के अकॉर्डिंग आप किस तरह की क्वेरी आप लिखना चाहते हो, आपको कौन सा डेटा सेट चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप डेटा फेच कर सकते हो, right. So I don't think कि यहाँ पे कोई प्रॉब्लम होगा। एंड चलिए moving on to the next. Next में हमारा है ऑर्डर बाय, SQL का है order by keyword. Order by keyword is used to sort the result set into ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग आपको पता ही होगा, हिंदी में भी बोलते हैं, बट लाइक स्मॉलेस्ट से पहले लेगा फिर वो बढ़ते हुए जाएगा। And descending order is just opposite of that, like last से first and ascending is first to last. तो ऑर्डर बाय कीवर्ड का यूज़ ही किया जाता है जब भी हम करते हैं ना, लाइक कोई भी क्वेरी फेच करते हैं तो ऑर्डर बाय जो है वो कॉलम नेम डालते हैं और असेंडिंग में चाहिए हमें कि डिसेंडिंग में चाहिए, तो बेस्ड ऑन that वो डेटा हमें रिटर्न करता है। तो आइए हम डायरेक्ट क्वेरीज देखते हैं, ऐसे थ्योरेटिकल आपको पल्ले नहीं पड़ेगा। तो हम इसमें आते हैं। अब यहाँ पे इसने क्या लिख दिया, order by country, select asterisk from customer order by country. इसने असेंडिंग और डिसेंडिंग यहाँ पे यूज़ नहीं किया है, और इसने असेंडिंग डिसेंडिंग जब आप यूज़ नहीं करते हो ना तो बाय डिफ़ॉल्ट वो असेंडिंग ऑर्डर ही लेता है, जहाँ तक मेरे को पता है। तो लेट्स सी, अब देखो कंट्री ए से स्टार्ट हुआ, A B C D E F G, H से है नहीं, आई, तो आप देख सकते हो एम पी, ये सारे असेंडिंग ऑर्डर में ए से स्टार्ट किया, जी तक गया होगा, जेड तक गया होगा। तो अगर आप यहाँ पे मेंशन नहीं करते हो, अगर यहीं पे आप कर देते हो order by country D E S C, तो it's for short form abbreviation for descending, so it will just sort it in descending order. तो आप देख सकते हो ये back to like end to top पे आ रहा है, लाइक लास्ट से लेके फर्स्ट तक आएगा, ए सबसे नीचे होगा। तो ऑर्डर बाय का मेनली यही काम है और कुछ नहीं है। तो आप ऑर्डर बाय यूज़ कर सकते हो अपना जो भी डेटा आप फेच कर रहे हो उसको आप ऑर्डर करने के लिए, और ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। आप एक दो बार खुद से ट्राई करो। आप, मैं तो सजेस्ट करूँगा कि आप w3schools dot com open कर लो उसको उस पर आप जो भी एक्सरसाइज है जैसे try yourself, try yourself जब आप ओपन करते हो तो उसमें आप चेंजेस करके, आप ये नहीं कि बस पढ़ रहे हो तो आपने चेक किया, ट्राई योर सेल्फ देखा और आफ्टर दैट हाँ ठीक है जो लिखा लिखा क्वेरी था मैंने रन कर लिया, उससे आपके दिमाग में कुछ नहीं जाने वाला। All you have to do is you have to tweak the queries, like जैसे आपने ओपन किया, ओके सो ये क्वेरी ये कर रहा है। फॉर एन एग्जांपल मैंने यहाँ ऑर्डर बाय में डी एस सी है, फॉर एग्जाम्पल ये वाला लेते हैं कंट्री, तो अगर इस क्वेरी से ये हुआ तो ऑर्डर बाय कंट्री से आप ऑर्डर बाय सिटी करके देखो। ऐसे करने से ना कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपको ना चीज़ें क्लियर ज़्यादा होंगी। ये मेन इंपॉर्टेंट जो हमारा पॉइंट है, <coughs> आपको क्लियर चीज़ें बहुत ईजिली हो जाएंगी और आपको लॉन्ग लास्टिंग चीज़ें ना याद रहेंगी। <coughs> तो आप एक बार इसको ऐसे ट्राई करना, अदरवाइज आप ऐसे सिर्फ ना नॉर्मल वीडियोस देख रहे हो या फिर w3schools पे जाके नॉर्मली ऐसे चेक कर रहे हो ना, तो इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, आप थोड़े दिन में भूल जाओगे या थोड़े दिन में आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो अब हम यहाँ पे जितने हमने अभी देखा ना सेलेक्ट वाला, ये सारे थे रिकॉर्ड को फेच करने का। फेच करना मीन्स रिकॉर्ड को रीड करना डेटाबेस से क्वेरी के फॉर्म, क्वेरी लिख के। अब हम जो नेक्स्ट में चेक करने वाले हैं वो ये करने वाले हैं insert. Insert means query data को राइट करना डेटाबेस में। तो आ, आप देख सकते हो सबसे पहला ही लाइन है insert into statement is use to insert new record into the table. जितने भी न्यू रिकॉर्ड्स हैं जो भी हमें Insert करने होते हैं टेबल में, उसके लिए हम Insert क्वेरी का यूज़ करते हैं। अब आपको यहाँ पे ये बता रहा है कि आप दो तरीके से Insert क्वेरी लिख सकते हो। एक तो पहला Insert इनटू टेबल नेम, ये सबसे बेसिक और I guess most used query होगा जो आप अपने कॉलेज टाइम में पढ़ते भी होगे, और नहीं पढ़े होगे तो अभी आगे चल के आपको ये यूज़ करना होगा। Insert into table name, insert into, insert करना है, डेटा हमें Insert करना है, कहाँ Insert करना है, तो इनटू के बाद आपको टेबल का नाम देना पड़ता है। जिस टेबल में आपको Insert करना है उस टेबल का आपको नाम देना है। ब्रैकेट आपको एक ओपन करना है सिंपली ये वाला, और इस ब्रैकेट के अंदर आपको कॉलम्स देने हैं। कॉलम्स अब क्या है, फॉर एग्जांपल एक टेबल में मेरे पास आ, आपको मैं यहाँ दिखा देता हूँ, इस टेबल में मेरा ये एक कॉलम है customer ID, customer name, contact name and address, city, postal code, country. तो इतने सारे मेरे कॉलम हैं। अब इन सारे कॉलम्स में हमें डेटा Insert करना है। तो यहाँ पे आप कॉलम्स के नाम डालोगे। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे डालोगे customer ID, customer name, country, state, city and जो भी है ब्ला ब्ला, आपके जो भी फर्दर कस्टमर्स जो भी कॉलम्स है उसके नेम्स आप यहाँ पे डालोगे और उसकी वैल्यूज़। तो लाइक इस कॉलम में ये वैल्यू जाएगा, इस कॉलम में ये वैल्यू जाएगा, सेकंड वैल्यू, थर्ड में थर्ड। तो एक तरह से ना जो पहला आप कॉलम का नाम दिए हो, जो वैल्यूज में पहला वैल्यू डालोगे वो उसमें जाता है।
अब आगे आप एक बार देख लो, if you are adding values to all the columns of the table you do not need to specify the column names in the SQL query. However, make sure the order of the values is in the same order as the columns in the table. अब ये कहना ये चाह रहा है कि आपके टेबल में फॉर एग्जांपल 10 कॉलम्स हैं, राइट? आपके टेबल में 10 डिफरेंट कॉलम्स हैं और आप दसों के दसों में आपको डेटा डालना है। आप जैसे होता है क्या ना कि जो कॉलम्स है ना उसमें ना कुछ जो कॉलम्स है वो होते हैं प्राइमरी की। प्राइमरी की ऐसा कॉलम होता है जिसमें डेटा डलना ही डलना होता है, उसको आप छोड़ नहीं सकते हो। अदरवाइज जैसे 10 में से आप चाहते हो कि आपका सिर्फ 5 में ही रिकॉर्ड जाना है तो आप ईजिली 5 में ही डाल सकते हो। तो अगर आपको 5 में डालना है ना तो आपको भाई अब डेटाबेस को कैसे पता चलेगा कि जो आपने वैल्यूज़ डाले हैं वो किसके लिए डाले हैं। देख फॉर एग्जांपल ये क्वेरी अगर आप डायरेक्टली लिख दोगे insert into table name values directly 1 2 3 4, तो ये जो क्वेरी है ये तभी यूज़ करो आप जब आपका जो आ, सारे कॉलम्स में लाइक एक जो पूरा कॉलम है ना, एक पूरा रो आपको Insert करना है उसके बिहाफ पे लाइक नेम के, तो उस सिनेरियो में आप नीचे वाला क्वेरी का यूज़ कर लो। अगर आपके पास जैसे मैंने पहले भी कहा 10 कॉलम्स हैं और आपको सिर्फ 5 में, 6 में, 7 में Insert करना है रिकॉर्ड, तो उसके लिए तो भाई आपको यही यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि डेटाबेस को भी पता होना चाहिए कि आप किस कॉलम में किस वैल्यू को Insert करना चाहते हो। As simple as that. तो आप यहाँ पे देख सकते हो insert into customers, customer name, contact name, address, city, postal, country और उसके नीचे उसका वैल्यूज़। ऑलवेज रिमेंबर जो भी आप कॉलम का नाम लिख रहे हो वो डबल कोट्स में नहीं जाएगा क्योंकि वो वैल्यूज़ नहीं है, राइट, वो कॉलम के नाम है। एंड वैल्यूज़ आपको सिंगल कोट में डालना है। अगर वैल्यू आपकी इंटीजर है तो वो बिना सिंगल कोट के जा सकती है, एल्स आपकी वैल्यूज़ जो हैं वो हमेशा सिंगल कोट में ही जाएंगी, राइट। तो let's move on to the next. अब इसमें आपको दिखा रहा है Insert डेटा स्पेसिफाइड कॉलम, सिर्फ स्पेसिफाइड कुछ स्पेसिफिक कॉलम जो मैंने बताया था ना, 10 में से 3, 4, 5, द 8 में आपको Insert करना है। तो आपको सिर्फ कस्टमर नेम, सिटी और कंट्री में डेटा Insert करना है। I don't know ये Insert करेगा या नहीं करेगा, बट लेट्स चेक। यहाँ पे लिख के आ गया you made changes to the database row affected one. तो यहाँ पे क्या हो गया, Insert इनटू कस्टमर्स जो भी ये था कस्टमर नेम और सिटी, और इसमें ये 3 डेटा चले गए। तो Insert का बेसिकली यही काम होता है कि आपको डेटा Insert करना होता है किसी भी डेटाबेस में, तो इसका हम यूज़ करते हैं और इसका कोई काम नहीं है, राइट। तो नेक्स्ट हम आते हैं अब नल वैल्यूज़ पे। What is null values?
The field with a null value is a field with no values. का मतलब ये हो गया, जब भी हम डेटाबेस फेच करते हैं, कोई भी क्वेरी लिखते हैं टेबल से रिकॉर्ड्स को हमने फेच किया, तो बहुत जगह ना जहाँ पे कोई हमने वैल्यू एंटर नहीं किया। फॉर एग्जांपल Insert वाले में हमने देखा कि हमारे पास दस कॉलम है, हम पाँच में Insert किए, तो रिमेनिंग पाँच ब्लैंक चले गए। तो ब्लैंक वाला ना हमेशा जो रिटर्न करेगा वो नल रिटर्न करेगा। Null means void, zero. Zero is not zero actually, it's like void, कुछ भी नहीं है वहाँ पे। अब यहाँ पे देख लीजिए, जैसा मैंने अभी गलती से जीरो बोल दिया था, null value is different from zero value और a field that contains spaces. A field with a, a field with a null value is one that has been left blank during the record creation. तो अगर आप अपने टेबल में जो भी रिकॉर्ड Insert कर रहे हो किसी कॉलम के बिहाफ पे, तो अगर उसमें वैल्यू नल और वैल्यू जीरो और ब्लैंक स्पेस के साथ अगर आप डेटा Insert करो, वहाँ पे आपने स्पेस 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 Insert कर दिया, तो वो एज अ नल कंसीडर नहीं होगा। ओके, वो एज अ ब्लैंक कंसीडर होगा। जीरो तो भाई जीरो तो एक अपना खुद ही एक नंबर है, वो तो नल में नहीं आता है। So null is different from zeros and spaces, ये ये कहना चाह रहा है। How to test the null value, simple. So is null का इसमें यूज़ किया जाता है, आप यहाँ पे देख सकते हो, where column name is null. तो आपको अगर चेक करना है ना कि वैल्यूज़ वहाँ पे नल है कि नहीं, तो आप एक बार इस क्वेरी को नल रन करके हम आपको दिखा देते हैं। एड्रेस इज़ नल, तो यहाँ पे एड्रेस नल है, इसमें कुछ भी Insert नहीं हुआ है। Similarly is not null use होता है जहाँ पे नल ना हो वो सारे डेटा को फेच करने हैं, तो ये वो डेटा रिकॉर्ड रिटर्न करेगा जहाँ पे वैल्यूज़ नल नहीं है। तो मूविंग ऑन, update. अब मान लो आपने डेटाबेस में कुछ रिकॉर्ड्स Insert कर दिए, ऑलरेडी आपने कुछ रिकॉर्ड Insert किए हैं, एंड लेटर ऑन आपको पता चला कि ओके मैंने एक कस्टमर का जो फ़ोन नंबर जो है अब वो उसका फ़ोन नंबर चेंज हो गया। आपका कस्टमर का डेटाबेस है और आपका एक मान लो शॉप है और आपको आ, उस नम, उस कस्टमर का फ़ोन नंबर update करना है। तो अब आपके पास दो ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर वन, आप उसी कस्टमर का पूरा डेटा दोबारा से डुप्लीकेट Insert करो विथ डिफरेंट फ़ोन नंबर, सिर्फ फ़ोन नंबर अलग होगा, बाकी सारा डेटा सेम होगा। सेकेंड ऑप्शन, आप सिर्फ फ़ोन नंबर को update कर दो, राइट। सो update की क्वेरी यही होती है, update statement is use to modify the existing record in the table. जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है ना टेबल में, उस रिकॉर्ड्स को मॉडिफाई करने के लिए update का यूज़ किया जाता है। Update टेबल सेट, इसका मैं आपको सिंटेक्स बता रहा हूँ, ये जो आपको यहाँ दिख भी रहा होगा स्क्रीन पे, update टेबल नेम।
जो भी टेबल को, टेबल के अंदर का डेटा को update करना है उसको अब उसका नाम आपको यहाँ डालना है, सेट करना है, column name one is equals to value, column two is equals to value and so on. Like आपको अगर मल्टीपल कॉलम एक साथ update करना है तो like phone number, email and address, तीन चीज़ आपको update करना है। तो phone number is equals to आपको वैल्यू डालना है, ईमेल इज इक्वल्स टू आपको वैल्यू डालना है, एंड एड्रेस इज इक्वल्स टू आपको वैल्यू डालना है। Where, where condition is, condition क्या होता है, where customer ID for example एक यूनिक आईडी है, यूनिक की है जो हमारे टेबल में है। सो यूनिक की क्या होता है ना, वो डुप्लीकेट नहीं हो सकता, आपको वो सिंगल ही रहेगा। तो किसी भी कस्टमर की ना एक यूनिक आईडी होगी कि उसकी आईडी है दस, मान लेते हैं कि दस जिसकी आईडी है उस कस्टमर का मुझे डेटा update करना है। तो where customer ID is equals to ten, तो ये क्वेरी जाएगा, ये चेक करेगा पहले कस्टमर आईडी दस कहाँ है, उसको जैसे ही कस्टमर आईडी दस मिलेगा वो उसके वैल्यूज़ में उसकी फ़ोन नंबर, उसका ईमेल और उसका एड्रेस update कर देगा नए वैल्यूज़ के साथ जो आप इस वैल्यू वन और values two and value further three में आप उसको सेंड करोगे। अब यहाँ पे कुछ आपको डिस्क्लेमर्स दिए जा रहे हैं, be careful when updating the records in the table, notice the where clause in the update statement, the where clause specifies which record that should be updated. तो यही कहना चाह रहा है कि जब आप update कर रहे हो तो आप वेयर क्लॉज से थोड़ा सा आप कंडीशंस को चेक करके अच्छे से करा करो, जस्ट बिकॉज कि आप किसी आ, कोई दूसरे डेटा को ना update कर दो और वो फिर गलत इन्फॉर्मेशन आ जाएगी आपके डेटाबेस में। अब मैं आता हूँ, अगर आपने फॉर एग्जांपल वेयर क्लॉज में कुछ अलग ले लिया, like where country is equals to India, तो इंडिया के जितने कस्टमर्स आपके होंगे ना सबके फ़ोन नंबर, एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर सेम चला जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो एक बार जो update आप Operation परफॉर्म करते हो उस वक्त आप चेक कर लिया करो, मेक श्योर किया करो कि हाँ आप जो भी डाल रहे हो वेयर स्टेटमेंट में जो कंडीशन है वो सही कंडीशन हो। यहाँ पे वही दिखा रहा है customer ID equals to one में अल्फ्रेड और इसका नाम चेंज कर रहा है और सिटी इसकी चेंज कर रहा है। सो आई डोंट थिंक आप एक बार मैं इसको रन करके दिखा दे रहा हूँ। मेक चेंजेस टू, यहाँ पे हमें दिखेगा नहीं, मतलब आ, अगर हम इसे फर्दर देखना चाहते हैं ना तो हम एक काम कर सकते हैं, इसका ना नाम मैं थोड़ा सा इंडियन रख लेता हूँ यार, राइट, ओके सॉरी <laughs> इसका अब देखो यहाँ पे ये रन हो गया। अब मैं आपको चेक करके दिखा दे रहा हूँ कि जहाँ पे कस्टमर आईडी वन है उसका नाम क्या है। ओके, सो ऑब्वियस है मेरा नाम तो ये w3schools वाले पहले से नहीं रखे होंगे। <clears throat> सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम क्या नाम है भाई, कस्टमर्स, पेस्ट।
where this, इसको मैं हटा देता हूँ फ़िलहाल के लिए एंड इसको मैं करता हूँ रन। अब आप देखो कस्टमर नेम तो वहीं रहा, कॉन्टैक्ट नेम जो है वो चंदन हो गया, राइट। सिटी में आ गया दिल्ली, <clears throat> पोस्टल कोड कुछ भी रहा, कंट्री तो जर्मनी जो पहले से है। तो मैंने सिर्फ दो ही तीन चीज़ update किए थे। मैं एक बार क्वेरी को फिर से रीबैक कर लेता हूँ। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि मैंने सिर्फ कॉन्टैक्ट नेम चेंज किया था और सिटी चेंज किया था। So here the contact name is Chandan and the city is Delhi, right. अब फॉर एन एग्जांपल, अब अगर आ, जैसा मैंने कहा था ना वेयर, एक बार मैं ये भी रन करके देख ही लेता हूँ, where country is equals to Germany. तो अब देखो you have made changes to the databases row affected 11, 11 रोज को इसने अफेक्ट कर दिया। अब मैं वापस से आता हूँ और यहाँ पे वेयर, वेयर में लगाता हूँ कंट्री इक्वल्स टू जर्मनी और इसको मैं अभी रन करता हूँ। अब आप देखो मज़े की बात देखो, जो मैंने बताया था ना कि आप update करते वक्त ना थोड़ा कॉन्शियस रहा करो, अदरवाइज आपकी पूरी की पूरी टेबल ख़राब हो सकती है। तो यहाँ पे आप देखो कंट्री सारे क्या आ गए हैं, जर्मनी जर्मनी जर्मनी, सारे जर्मनी के हैं। ओके, अब सबके नाम देखो चंदन एंड सबके सिटीज़ देखो दिल्ली। तो एक छोटा सा मिस्टेक, आपने यहाँ पे कंडीशन लगाने में छोटी सी गलती की और ये क्या करेगा आपके डेटाबेस में ना पूरे रिकॉर्ड्स को चेंज कर देगा। तो मेक श्योर कीजिए कि ऐसा कोई एरर आप ना करें। पता नहीं w3schools वालों का ये एरर शायद सुधर ही जाएगा आई गेस। मैं एक बार फिर से इसको रन करके देख लेता हूँ यार, उनका कुछ तो होगा, अपना बैक ट्रैक कर लेते होंगे ना वापस से डेटाबेस को, अदरवाइज आई गेस <laughs> उनका डेटाबेस में परमानेंट चेंज हो गया है। जो भी हो, इसको मैं बाद में भी चेक कर लूँगा, आप भी एक बार चेक कर लेना अपने सिस्टम में ये वाला क्वेरी रन करके कि क्या नेम, कॉन्टैक्ट नेम और <clears throat> सिटी जर्मनी वालों के सारे एक ही हो गए हैं, ऐसा मतलब मेरे को तो अभी दिख रहा है, आप भी एक बार चेक कर लेना। तो <clears throat> डब्ल्यू थ्री वालों को फिर से अपना डेटाबेस पैक करना पड़ेगा, रिकवर। तो यहाँ पे update मल्टीपल रिकॉर्ड्स, ये सेम है जो मैंने अभी किया, update customer, set customer name, ये where country is equals to Mexico, right. तो ये मैक्सिको वाले होंगे ना, उसके सारे कॉन्टैक्ट नेम का नाम जुआन कर देगा। अच्छा यार जियान डोरेमोन रख लेता। Update warning, be careful when updating the records, if you omit the where clause all the records will be updated. ये वही कह रहा है जो मैंने अभी आपको डिस्क्लेमर दिया था, ये सिमिलरली वही कह रहा है। इधर एक आपसे छोटा सा एक्सरसाइज करवाएगा। अब आते हैं हम delete पे। आज यार मेरा प्लान है ना कि कुछ टॉपिक्स कवर कर लूँ। चलो आज मैं delete तक ही कवर करूँगा या सेलेक्ट टॉप तक कर लूँगा, बाकी के टॉपिक्स, अ, थोड़े से और बचेंगे। ज्वाइंस जो है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसमें हमें लगेगा टाइम, एलियास में भी थोड़ा सा टाइम लगेगा। बाकी ये सब wild characters and like count average sum min max select top, इन सब में टाइम नहीं लगेगा। ज्वाइंस काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो ज्वाइंस के लिए आप ऊपर वाले जितने मैं बता रहा हूँ ना, ये आप बिल्कुल क्लियर रखना। ज्वाइन समझ में आ जाएगा। ज्वाइन बहुत लाइक मोस्ट प्रोबेबली लाइक अभी मैं जहाँ वर्क करता हूँ वहाँ पे ज्वाइंस का तो यूज़ बहुत ज़्यादा है यार, मतलब पाँच पाँच छः छः टेबल्स को ज्वाइन करके डेटा निकालने पड़ते हैं, क्योंकि ऑब्वियस है एक टेबल में सारा डेटा रिकॉर्ड होता नहीं है। तो आप जब एक बड़े ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे काम करोगे ना तो ज्वाइंस का यूज़ बहुत ज़्यादा होने वाला है। ये सब जो क्वेरी मैं आपको ऊपर बता रहा हूँ ये बेसिक्स हैं, ये सिर्फ सीखने के लिए है। और ये भी ऐसा नहीं कि ये यूज़ नहीं होंगे, ये यूज़ होंगे, बट ये यूज़ होंगे विथ ऑल और भी बहुत सारी चीज़ें, राइट। मतलब इन्हीं में से बहुत सारी चीज़ें कंबाइंड होके यूज़ होती हैं। अगर आप, अ, किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो तो डेफिनेटली है उनका डेटा सेट बहुत बिग होता है, तो उनकी जो स्टोरेज होती है वो डिफरेंट टेबल्स होती हैं, वो आपस में फॉरेन की के थ्रू लिंक्ड होती हैं। सो कैसे हमें ज्वाइन परफॉर्म करना है, कौन सा ज्वाइन परफॉर्म करना है, लेफ्ट राइट इनर ज्वाइन करना है, ये सारी चीज़ें ना आपको सोचना पड़ता है, कैसे आपको डेटा फेच करना है, कौन सा डेटा फेच करना है, किस टाइप का आपका रिक्वायरमेंट है, रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप अपना क्वेरी लिखते हो। तो let's move on to delete. The SQL delete statement. The delete statement is used to delete existing record in the table. आपको पढ़ के भी समझ में आ रहा होगा नाम से ही, SQL delete statement क्या करेगा भाई, कोई टेबल है उसको हमें delete करना है भाई, तो उसको delete करना है तो हम अपने delete स्टेटमेंट का यूज़ करेंगे। तो delete स्टेटमेंट अब लिखते कैसे हैं, जैसे <clears throat> update का हमने देखा था वैसे ही delete का delete from table name where condition. अब इसमें भी एक वार्निंग है भाई, delete करते वक्त ना आप थोड़ा प्रिकॉशन मेंटेन करो, आप कौन सा रिकॉर्ड delete कर रहे हो, कहीं ऐसा नहीं कि आप कुछ वेयर क्लॉज में उल्टा पुल्टा डाल दिया और सब delete हो गया। तो यहाँ आते हैं delete from customers where customer name is equals to Alfred जो भी है वॉट एवर। तो ये क्या करेगा ना, जहाँ भी कस्टमर नेम उसको ये मिलेगा ना, उस रिकॉर्ड को ये delete कर देगा।
इसने क्या किया, एक ही मिला इसको, एक को इसने delete कर दिया। अब हमने लास्ट टाइम कौन सा यूज़ किया था, कस्टमर्स। फिलहाल के लिए मैं इसको हटा रहा हूँ और इसको एक बार रन कर रहा हूँ। अब इसमें देखो भाई कस्ट कॉन्टैक्ट नेम में चंदन बहुत जगह पे है। अब मैं क्या कर रहा हूँ ना, मैं अपना रिकॉर्ड इसमें से करने वाला हूँ delete. तो कस्टमर्स वेयर क्या है भैया, customers where country is equals to Germany. अच्छा क्या था, contact name, where contact name is equals to इसको मैंने रन किया और ये इसने 10 रो अफेक्ट कर दिया। अब जो है जैसे लास्ट टाइम मैंने रन करके आपको दिखाया था ये वाले क्वेरी, इससे सारे रिकॉर्ड आ रहे थे जिसमें चंदन था। अब देखो जर्मनी वाले में सारे में क्या था, चंदन नाम था और सिटी क्या थी, दिल्ली। अभी क्या होगा, कंट्री इक्वल्स टू जर्मनी। अभी मैं सर्च करूंगा no result form, just because Germany वाले में जितने थे चंदन थे और मैंने चंदन वाले नाम के सारे delete कर दिए, विच मीन्स टोटल जर्मनी वाला ही डेटा delete हो गया। सो जर्मनी के नाम पे कुछ है ही नहीं। तो delete का यही काम है, जो भी रिकॉर्ड है delete करना, आपको delete कर सकते हो बेस्ड ऑन द कंडीशन. जो भी आप कंडीशन उसमें लगाओगे उस कंडीशन के बिहाफ पे आप डेटा delete कर सकते हो। नीचे वहीं आपको कुछ दिखाया है, delete, आपको इसी क्वेरी को फुलफिल करना है, delete from customers where country is equals to Norway. आप इसको यूज़ कर सकते हो delete करने के लिए। यार तो आज के लिए बस इतना ही, कल से हम कवर कर लेंगे ये select top, mean max, count average, like, wild card, और डेफिनेटली नेक्स्ट वीडियोस में ना मैं यहाँ तक एलियासेस तक कवर कर लूँगा एंड आफ्टर that हम ज्वाइंस पे आ जाएंगे। और नेक्स्ट जो अपना थर्ड वाला वीडियो होगा इसके बाद के बाद वाला, उसमें हम ज्वाइन सारे कवर कर लेंगे। मोस्ट प्रोबेबली मैं कोशिश करूँगा कि एक ही वीडियो में मैं सारे ज्वाइंस कवर कर लूँ। एंड आफ्टर that जो बच जाएगा नीचे वाला स्टोर प्रोसीजर, ये सब तो थोड़ा हाई लेवल में आ जाता है, बट नो इशू, मैं इसको भी कवर कर लूँगा लेटर ऑन। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हिट द लाइक बटन यार, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और कमेंट सेक्शन में यार लेट मी नो अगर आपको कहीं पे कोई इशू है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो भी बता दो यार, बुरा लग रहा है तो तो भी लिख दो, मेरे को कोई इशू नहीं है। मतलब डेफिनेटली वो एज अ फीडबैक मेरे लिए काम करेगा एंड I make sure कि फर्दर उन चीज़ों को भी कवर अप किया जाए या वो चीज़ें रिपीट ना किया जाए अगर वो आपके बेनिफिट में नहीं आता है। और अगर कोई डाउट है या कोई दूसरी टॉपिक अपार्ट फ्रॉम SQL, अगर if you want any another topic, tech related topic, और आप कुछ भी, आप साइंस रिलेटेड, फिजिक्स रिलेटेड, आप कुछ भी टॉपिक आपकी हो, कोई भी क्वेरी हो या बायोलॉजी रिलेटेड हो या फिर प्रोग्रामिंग रिलेटेड हो, programming related mostly like database related आपकी कोई भी क्वेरी हो या बेसिक कोई भी प्रोग्रामिंग रिलेटेड क्वेरी हो, let me know in the comment section below.
डेफिनेटली मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा, मैं मेक श्योर करूंगा कि वो मैं जल्द से जल्द करूं ताकि आपको जो है आपके पर्सनलाइज टाइप कंटेंट आपको मिलते रहे और आप लर्न करते रहें। और मेरे फ़ायदे के लिए आप यार सब्सक्राइब कर लो पहले चीज़, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है इसके लिए और डेफिनेटली इतना बोलना पड़ता है यार। दूसरी चीज़ ना इसमें एडिटिंग करनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा एडिटिंग करनी पड़ती है। तीसरी चीज़, चीज़ों को एक्सप्लेन आपको करना, मेक श्योर करना कि इस तरीके से प्रेजेंट कर पाऊँ कि आपको समझ में आए। तो मैंने इसीलिए तो W3schools प्लेटफॉर्म को चुना, क्योंकि यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं ना वो काफ़ी ऑर्गेनाइज्ड और ऑलरेडी ना चैप्टर वाइज फॉर्म में है। तो कंटेंट है, all I need is to explain और वो मैं कर रहा हूँ। अगर आपको अच्छा लग रहा होगा तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी यार दबा लेना, नोटिफिकेशन मिलता रहे फर्दर। तो चलिए मिलते हैं अब अगले वीडियोस में। अगले में मैं आप जैसा मैंने बताया मैं यहाँ से कवर करूँगा सेलेक्ट टॉप से लेके और एलियास तक। तो तब तक के लिए tata bye bye, enjoy the video.